लिबनान की राजधानी बेरूत में अब पेजर हमले के बाद वौकी टौकी से हमले किये गए हैं जी हाँ आप बिलकुल सही सुन रहे हैं आपको बता दें कि ये पेजर हमले से भी जादा खतरनाक था जिसमें 20 लोगों के मौत की खबर सामने आई है और 3,250 लोग गायल बताये जा रहे हैं दरसल इसराइल और हमास के बीच काफी लंबे समय से संगर्श चल रहा है इस बीच इसराइल की ओर से लिबनान के हिजबुला के खिलाफ भी कारवाई की जा रही है अधे लेबनान पेजर हमले से ठीक तरीके से उभरा भी नहीं था कि एक बार फिर धमाकों की नई लहर देखी गई है 18 सितंबर को लेबनान में वौकी टॉकी में धमाका देखा गया है इन वौकी टॉकी का इस्तिमाल मुख्य रूप से लिबनान के हिजबुला सदस्यों की ओर से किया जाता है जो आम तोर पर उनके हाथों में रहता है वौकी टॉकी हमला पेजर धमाके से भी बड़ा माना जा रहा है क्योंकि इससे कई घरों और कारों को आग लगने की खबर आ रही है नए विसफोटो ने पूरे लेबनान में खौफ की एक नई लह फैला दी है हिजबुला ने हमले के लिए इसराइल पर आरोप लगाया है आपको बता दें कि इसराइली मीडिया की एक रिपोर्ट में कहा गया है कि इसराइल का मानना है कि हिजबुला मरने वालों की जितनी संख्या बता रहा है वो उससे ज्यादा है 18 सितंबर को हिजबुला की ओर से इस्तिमाल किये जाने वाले फोन, सोलर पैनल और फ्रिंगर प्रिंट डिवाइस में भी विसफोर्ट होते हुए देखा गया 17 सितंबर को आपको बता दें कि पेजर विसफोर्ट हमले में 12 लोगों की मौत हो गई थी इनके अंतिम संसकार के दोरान एक और विसफोर्ट देखा गया एक कार और दुकान में भी आग देखी गई जिनके अंदर वाकी टॉकी फटे थे रिपोर्ट के मुताबिक बेरूत के दक्षडी उपनगरों में कई वाकी टॉकी विसफोर्ट हुए हैं हिजबुला से जुड़े बचाओ दल ने पुष्टी की की कारों के अंदर भी धमाके हुए थे हिजबुला के अलमनार टीवी ने लिबनान के कई इलाकों में विसफोर्ट की जानकारी दी है और ये भी बताया है कि हिजबुला की ओर से इस्तिमाल किये गए वाकी टॉकी बेरूत में फट गए एक सुरक्षा सुत्र का कहना है कि इन वाकी टॉकी को पांच महीने पहले ही खरीदा गया था ये लगबख वही समय था जिस समय पेजर भी खरीदे गए थे जिन में हाल ही में अभी विसफोर्ट हुआ है दरसल जिन वाकी टॉकी में धमाके हुए हैं उस पर ICOM V82 लिखा है जो की जापान में बनती हैं इसे बनाने वाली कमपनी ICOM Inc. ने कहा है कि वो इस दावे की जाच कर रहे हैं हालंकि इस वाकी टॉकी को लगबख एक दशक पहले यानि 2014 में ही बनाना पंद कर दिया गया था जिसमें अलग से बैटरियों की जरूरत होती है तो दोस्तों ये थी वाकी टॉकी में होने वाले दमाकों की खबर ऐसे ही और खबरों से जोड़े रहने के लिए News Connect को सब्सक्राइब जरूर करें धन्यवाद देश दुनिया के हर बड़ी खबर देखिए हर घंटे नई खबर के साथ सिर्फ आपके अपने चैनल News Connect पर News Connect यानि खबरों से आपका Connect News Connect को लाइक करें और सब्सक्राइब करें ताकि आप रहे हर वक्त हर खबर से अपडेटेड